एवरिवरन नीव इंसिचूट के इस ओफिशल प्लेटफॉर्म पर आप सब का स्वागत है आज हम के बायोलोजी में कुछ इंपॉर्टेंट एंसी क्यूज जो है वो डिसकस करने वाले हैं जो प्रीवेस एक्जाम में आए हुए हैं और आपके टैट के एक्जाम के पॉइंट आफ व्यू से जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है तो आपको अपनी क्लास में चलने से पहले मैं आपको नीव इंसिचूट के बारे में इस सेशन में में स्पेशली बात कर रही हूं हमारे एचपी टैट के बारे में तो नीव इंसिचूट ने एचपी टैट की तीनों स्ट्रीम मेडिकल नॉन मेडिकल और आर्ट्स के लिए कमिंग टैट एग्जाम जो नवेंबर में होने वाला है उसके लिए जो है वो का आइकन जो है वो नीव इंसिचूट में देखने को मिलेगा उसको इंस्टॉल कीजिए और अपनी क्लास बुक करवाने के लिए हमारे फोन नंबर 9459802085 पर कॉल करके जो है वो अपनी क्लास ऑनलाइन क्लास जो है वो बुक करवाईए ठीक है अब मैं आपको बता दूं क कि नीव इंसिचूट जॉइन करने में आपको क्या क्या बैनिफिट्स मिलेंगे तो सबसे पहला बैनिफिट्स है हमारा वन वीक डैमो फ्री वन वीक डैमो फ्री हमारी ऑनलाइन और आफ्लाइन क्लास में रहता है यह इसलिए है ताकि आप एनलाइस कर पाएं कि क्या जो हम एक big opportunity जो है वो नीम institute देता है इसके लावार daily classes weekly test and quizzes and doubt removal session भी जो है वो हमारे online और offline classes में रहता है HP TED की fees के बारे में बात करूं तो वो fees है 1999 रूपीज और इस fees में भी हम 20% discount दे रहे हैं BPL students को ताकि वो अपनी पढ़ाई को जो है वो regular रूप से कर सके HP TED में मेरे पास subjects रहेंगे chemistry and biology HP TED में मैं आपको chemistry and biology का जो है वो portion करवाऊंगी तो चलिए चलते हैं अपनी biology की class में हमारे कुछ top mcqs हैं आज के the largest part of human heart human heart का largest part कौन सा है आपको पता होने चाहिए human heart जो है वो four chamber होता है उसमें two auricle जिनको हम atrium बोलते हैं और two ventricle होते हैं ठीक है तो largest part of human heart की में बात करूं तो वो होता है हमारा option d left ventricle is the largest part of human heart और left ventricle से जो है वो oxygenated blood जो है वो different body parts में जो है वो जाता है ठीक है तो largest part of human heart is left ventricle question number two है malphysian tubules are excretory organ of ठीक है कि malphysian tubules किसके excretory organ है तो malphysian tubules जो है वो insects के जो है वो excretory organ है और यहां insects में सिरफ जो है वो cockroach ही option है ठीक है तो यहां पे जो इस question के according जो है question number two के according जो right answer है कि malphysian tubules are excretory organ of cockroach क्योंकि malphysian tubules जो है वो insects के जो है वो excretory organ होते हैं next है loop of handling is founding loop of handling जो है वो किसम पे present होती है देखिए जब भी हम किसी cell की structure पढ़ते हैं या chloroplast का पढ़ते हैं human kidney पढ़ते हैं heart पढ़ते हैं तो हमें उनके structures पूरी तरह याद होने चाहिए कि कौन सा structure जो है वो किसमें पाया जाता है ठीक है तो direct जो है वो examiner question पूछ लेता है कि कौन से चीज़ जो है वो किसमें है तो मैं पता होना चाहिए कि जैसे lungs में कौन-कौ से पार्ट है nephron कहां पाया जाता है ठीक है तो loop of henley जो found होता है वो होता है हमारी kidney में ठीक है kidney में अब kidney के कौन से पार्ट में जो है वो loop of henley होता है तो वो होता है nephron में क्योंकि kidney का पार्ट जो है वो nephron है ठीक है तो question no.3 का right answer है a option nephron loop of henley is found in nephron question no.4 है these animals which excrete large amount of ammonia are कि ऐसे animals large amount of ammonia excrete करते हैं वो कौन से होते हैं terrestrial होते हैं egg laying होते हैं amphibians होते हैं या aquatic होते हैं ठीक है तो large ammonia जो है देखिए जो हमारा nitrogen waste जो है वो excrete करते हैं organism और वो है आपका ammonia, urea and uric acid और इसमें जो है वो सबसे toxic जो होता है वो होता है ammonia तो उसके excretion के लिए जो है वो large amount of water चाहिए तो जो aquatic animals हैं उनके पास जो है वो large amount of water में रहते हैं तो इस question के according जो right option है वो है option D कि these animals which excrete large amount of ammonia are aquatic animals जो है वो large amount of ammonia excrete करते हैं question number 5 है chylo microns are chylo microns क्या है ठीक है तो chylo microns क्या है chylo microns है protein coated fat globule जब fat के globule जो है वो protein से coated हो जाते हैं तो उसको बोलते हैं हम chylo microns तो इस question के according question number 5 के according जो right option है वो है protein coated fat globule next है cordae tendine in heart are found in देखिए जो cordae tendine है वो heart में पाए जाते हैं ठीक है यह होते हैं पैपिलरी मसल से यह बनते हैं ठीक है और यह क्या करते हैं जो हमारे bicuspid और tricuspid valve हैं ठीक है यह उनको उनके पास जो flap होते हैं वो होते हैं cordae tendine है ठीक है तो bicuspid और tricuspid valve जो है वो अप्शन्स हैं sa node av node तो sa node होता है pacemaker of heart जिसको cyno auricular node भी बनता है जो heart भी generate होती है वो यहीं से होती है ठीक है तो pacemaker जो heart का है वो है sa node और av node की मैं आपको बात बताओं तो av node को बोलते हैं pace setter of heart तो आपको दोनों चीजों का पता होना चाहिए pace maker of heart is sa node and pace setter is av node an open circulatory system mean open circulatory system जो है वो किसमें होता है तो देखें दो type की जो है वो circulatory system होते है open and closed circulatory system जो open circulatory system है उसमें blood जो है वो tissues में openly बैहता है वहाँ जो है वो blood vessels नहीं होती और closed circulatory system में जो blood है वो जो है वो proper blood vessels में बैहता है तो open circulatory system किसमें पाय जाता है तो चार options है, reptiles, human, insect and apes, तो reptiles में भी जो है, वो closed circulatory system होता है human में भी और apes में भी तो open circulatory system जो है वो हमारे किसमें होगा, insects में जैसे cockroaches बगेरा उसके example है, तो open circulatory system पाया जाता है, insects में next question है, the stone formed in human kidney consists mostly of, जो stone बनता है, आपको पता है, kidney में ठीक है, वो किस से बना होता है, तो जो बना होता है, जिस substance है, उसका नाम है, calcium oxalate ठीक है, हमारी kidney में जो stone form होता है वो form होता है, calcium oxalate का, question number 10 abnormal rise in RBC count is called, कि RBC count में जो abnormal rise होता है, तो उसको क्या कहते हैं हम, उसको कहते हैं poly scythemia, देखो ये जो ये आपको as it is, याद करने पड़ेंगी, कि abnormal rise in RBC को बोलते हैं poly scythemia, next question है, question number 11, leukemia is due to, leukemia किस की कारण होता है, तो जब हमारे blood में, जो white blood cells हैं, ठीक है, हमारे blood में आपको पता है, क्या होता है RBC होते हैं, WBC होते हैं platelets होते हैं, ठीक है, तो जब excess of WBC हो जाता है, तो क्या होता है leukemia होता है, तो इस question के according, question number 11 के according, leukemia is due to excess of WBC white blood cells, जो हैं उनके excess हो जाती है, तो इसको leukemia बोलते हैं, question number 12 है, the cells called podocytes, podocytes है, यह, ठीक है, मैं लिखती हूँ इसकी spelling दुबारा से यहाँ थोड़ी spelling mistake है podo है, ठीक है, यहाँ यू लिखा है, यहाँ पे o है, the cells called podocytes occurring, ठीक है, अगर आपने जो है, वो nephron का structure अच्छे से पढ़ा है, तो cells of podocytes, जो है, वो होती है, inner wall of woman, capsule में होती है cells of podocytes और यह epithelial cells से जो है, वो बनी होती है, ठीक है epithelial cells से बनी होती है, यह cells of podocytes, तो यह होती है, option D, inner wall of woman, capsule, ठीक है, जो होता है, आपके nephron का structure, अगला question है, kidney receive about filling the blanks of blood per minute, kidney, जो है, वो कितना blood per minute जो है, वो receive करती है, तो option D is right answer, 1200 milliliter blood, ठीक है, जो kidney है, वो per minute, जो है, क्योंकि आपको पता है, जो blood filter होता है, वो kidney में होता है, तो kidney, जो है, वो 1200 ml blood per minute, जो है, वो filtration के लिए जो है, वो receive करती है, आगे question number 14 है, the cells medicated immunity inside the human body is carried out by, ठीक है, कि कौन सी cells, जो है, वो human body में immunity के लिए responsible हैं, तो वो है, हमारी T lymphocytes, के लिए होती हैं, लेकिन T lymphocytes का जो है, वो ज्यादा इसमें रोल रहता है, the cells medicated immunity inside the human body is carried out by T lymphocytes, next question है, by weight, which percentage of blood in human body, कि human body में by weight, जो है, वो blood की क्या percentage रहती है, ठीक है, तो वो है, 0.07%, हमारी body के weight के according, जो blood की weight है, बोड़ी में, वो है, 0.07%, question number 16 है, which organ of the human body is metabolically most active organ, ठीक है, तो जो आपका liver है, that is most active metabolically most active organ है, human body का, next question number है, 17, approximately how many nephrons are present in body, ठीक है, तो जो approximately जो आपके NCRD इस बुक में दिया हुआ है, वहां दिया है, 10 lakh nephron होते हैं, body में, ठीक है, और 10 lakh को जो है, वो 1 million भी बोलते हैं, तो अपने confuse नहीं होना है, 1 million and 10 lakh, जो है, वो equal terms है, next है, question number 18, the increase in acidity of blood is, ठीक है, जब blood में acidity increased हो जाती है, ठीक है, तो acidic हो जाता है blood, तो वो कौन सा effect होता है, वो होता है, है, जो आपका halden effect, क्योंकि जो halden effect है, वो dissociation of carbon dioxide से related है, और आपको पता है, dissociation of carbon dioxide होती है, तो ions बनते हैं, ठीक है, by carbonates ions बनते हैं, तो वो blood की acidity को increase करते हैं, तो increase in acidity of blood due to halden effect, next है, lack of oxygen in heart muscle causes acute chest pain, is symptom of, ठीक है, तो जो acute chest pain होती है, हार्ट में, वो किसके कारण होती है, जब heart muscle को जो है, वो proper oxygen नहीं पहुंचती, तो heart pain होती है, chest pain होती है, जिसको हम बोलते हैं, option A, angina, ठीक है, तो इसको बोलते हैं, angina, कि lack of oxygen in heart muscles है, यहाँ पे, muscles L है, यहाँ पे, K नहीं है, muscles causes acute chest pain, is symptom of angina, question number 20 है, mal formation of kidney, mal M-A-L है, formation of kidney led to accumulation of insoluble crystal, crystal है यह, crystal salt, जिसको stone बोलते हैं, ठीक है, और हमने पढ़ा, वो किसका बना होता है, वो बना होता है, calcium oxalate का, जो stone बनता है, kidney में, mal formation of kidney, जब kidney अच्छे से काम नहीं करती है, तो वहाँ पे, जो है, वो, calcium oxalate stone formation हो जाती है, किड़नी में ठीक है, तो वो, उस term को हम क्या बोलते हैं, तो उस term को बोलते हैं, हम renal calculi, ठीक है, जब mal functioning होती है, mal formation होती है, किड़नी में, और accumulation होती है, insolubal crystal-like, जो stone बनते हैं, calcium oxalate के stone होते हैं, तो उस term को हम बोलते हैं, renal calculi, ठीक है, क्या बोलते हैं, renal calculi, तो आज के लिए इतना ही, यह important MCQs थे, I hope आपको यह MCQs, जो है वो important, और समझ हाई होंगे, और अगले next हम और जो है, वो important MCQs ले आएंगे आपके लिए, बाइलोजी के तो आज के लिए इतना ही, thank you and have a nice day